नमस्कार मैं शंभू कुमार सिंग और आप देखें निसल दस्तक लोग पूछ रहें कि यूपी चुनाओं में क्या होगा मेरा एकदम सठीक सर्वे आप जान लीजिए लेकिन उससे पहले दो तिन बड़ी बातें चंसेखर अजाद राबन जो हैं वो योगी के खिलाप चुन इसलिम को टीकट नहीं देती है चंसेखर राबन ने तैय कि वो एक भी सवन को टीकट नहीं देंगे लेकिन आपको चौकाने वाले लगेगा आपको पता चल जाएगा कि कौन जीत रहा और कौन हा रहा और यही सर्वे काम करेगा इसके बाद मैं आपको गराउंड से भी रि पर दिखा रहे हैं जेनरल काटिगिरी की लोग हंडेट परसेंट एक सो हंडेट परसेंट लोग जो है वो बीजेपी के साथ बने हुए हैं किसी भी कीमत पर और वो सिर्फ इसलिए कि सरकार उनको सरकार ने उनको एकनॉमिक बीकर सेक्षन का आरक्षन दिया है मुसल्मानों पर जुल्म जारी है और उससे भी बड़ी बात जो अरक्षन खत्म किया जा रहा है एक तो मुसल्मान टाइट है और दूसरा अरक्षन खत्म हो रहा है और तिसरा जाती बात कायम रहे अब आते हैं OBC के लोगों पर OBC के लोग कहा जा रहे हैं OBC में जिस तरह से उंपरकास राजभर अखलेश यादब के साथ आए हैं जिस तरह से स्वामी परसाद मौरिया अखलेश यादब के साथ आए हैं सैनी जिस तरह से साथ आए हैं दारासिन चोहान जिस तरह के साथ आए हैं सोनेलाल पतेल की बेटी क्रिशना प्तेल उनकी पत्नी और सोयलाज की जो बड़ी बेटी है वो पल्लेभी प्तेल जिस तरह से अखलेश के साथ आ है तो OBC का एक बड़ा बर्ग उनके साथ आता दिखरा है खुद अखलेश यादब OBC है तो यादब कम्यूनिटी का बोर्ट उनके पास आ रहा है लेकिन अभी भी कुर्मी में बड़ा चंक है जो अनुपिरिया पटेल और सोतंदर दीब सिंग को आगे रखकर केसा परसाद मौर को आगे रखकर BJP खेल करना चाह रही है और वो अभी भी OBC है उसके बाद निसाद बोट जो है वो BJP के साथ बना हुआ है कहने का मतलब है कि OBC में 50-50% कहा करा है मतलब 50% अखिलेश के साथ जाएगा तो 50% BJP के साथ जाएगा फिलहाल इस देश में जो जाती का जो गुमान है जिस वज़े से सिर्यूल काश्ट के लोग OBC को बोट नहीं करते हैं बिना गटवंधन के अगर OBC और मायावती में गटवंधन हुआ तो दलित मुस्लीम एक सा OBC को बोट देने नहीं जारें गर आप हैं तो गफलत में OBC का बोट बट रहा है अब OBC के लोगों को चुकि उसकी सैक्षनिक पिछापन है समाजिक पिछापन है वो अपने हग अधिकार के लिए सजग नहीं है उसके पत्रकार नहीं है टेलिजन चैनल नहीं है उसको कोई बताने वाला नहीं है वो सबसे ज़्यादा सिक्षित है तो उनका बोट धर्म के नाम पर मुसल्मान के टाइट करने के नाम पर जा रहा है बीजेपी के पास 50% जो जागरूख है वो अब भी अखिलेश के साथ आ गए हैं अब आते हैं हम सिडूल कास्ट पर तो सिडूल कास क्लेश यादव को मिल सकता है और मिल सकता है तरह से पिछली बार उनोने कनोजिया समाझ को ज़ाधा टिकर दिया था जो ..." काथ है मुसलमान का सौंटिकर बोट काटते है और पिछ़ली समधाय के उनकेyon को संख्यष्ट के और टीकर बोट नожалуйमू देन सौलचाल दक्राइब करते हैं लेकिन इसके बाद भी संभावना है कि इस तरह से कास्ट्रो सिटी हुई है जिस तरह से आरक्षन खत्म हो रहा है जिस तरह से प्राइटाइशन हो रहा है सिटूल कास्ट के लोग समाजिक और आजितिक रूप से बहुत चेतना सील है और वो किसी कीमत पर बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे लेकिन उनका बोट 25% कहीं भी एक मूस जाता नहीं दिख रहा है इसलिए कहीं से र बोट जाता है मायवती जी को बोट मिलता है अखिलेश को बोट मिलता है तो यह भी बोट बढ़ता हुआ दिख रहा है जिसकी पूरी संभावना है ऐसे में सबसे आसान है बीजेपी का फिर से सत्ता मियान आपको चौकाने वाले लगेगा लेकिन यह सच है कि जो चार अलग अलग कुनवे लड़ रहा है चुनाव अखले से लग लड़ रहे हैं मैवती जी अलग रही है रावन अलग रहा है कॉंग्रेस अलग लड़ रही है इसमें बीजे पी का फायदा होता दिखरा है क्योंकि बाकिस सब बोट बट रहा है OVC का बोट बट रहा है सिडूलकाश का बोट बट रहा है मुसलिम समाज का बोट बट रहा है लेकिन सबन समाज का बोट एक मुस्त जा रहा है एक साथ तो ऐसे में अगर 50% OVC मतलब आधा OVC मिल जाता है जिसकी संख्या EUP में 50% मतलब 25% वोट मिलता है 15% सबर्नों का बोट मिलता है तो 40% का अकरा होता है अगर 5% बोट और वो जुगार कर लाते हैं सिडूलकास से तो BJP की अजे बढ़त हो जाएगी सपा के पास अगर 25% OVC आता है अगर 5% या 10% मुसलिम बोट आता है 35% का अकराप पुड़ता है मतलब OVC पलस मुसलिम है अब ऐसे वे 35% का उनका अकराप पुड़ता है 25% 35% अगर सिडूलकास का बोट उनको बिलकुल नहीं मिलता है 5% तो वो पीछे रह जाएंगे माया बती जी को पूरा सिडूलकास का वोट मिल जाए सबसे आगे दिख रहे हैं अब रही बात किसका सॉलूसन क्या है सॉलूसन हो सकता है जिस तरह से अखिलेश यादव ने सबर्नों का अगर वो कोटा कम कर दे सीटे कम कर दे और उसको वो दलिस समाज में दे दे रावन को दे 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 या पिछली जातिय के उन चोटी जाति कम संख्या वाले जाति सम्मूहों को अगर वो टिकर देते हैं तो वो खेल बदल सकते हैं लेकिन मुझे नहीं पता उनके पास कौन से सलाकार काम कर रहे हैं फिला लेता है कि बीएसपी या सपा जितना सबर्न टिकट बाटे गी उससे सबर्नों का बोट फिलाल उसको नहीं मिलता हुआ दिख रहा है यह मेरा सर्वे है मेरे रिपोर्टर से बाच सच नहीं देखना चाहते हैं तो यह मेरी समस्या नहीं है पत्रकार के तबर मेरा काम है सही सच बोलना तो अगर जिस तरह से शुरुवाती तरीके से जिसतर और सारी पाटिया अलग चुनाल लए और जिस तरह से सपा और बसपा सबन समाज को टिकट दे रहा है उस हिसाब से और जिसतर से BJP ये भी मुसल्मान को टिकट नहीं दे रही है और उस टिकट को वो अति पिसलिजातियों में खपा रही है तो BJ बीजेपी लीड लेती ही दिख रही है और घबराईएगा नहीं कोई अतिस्रक्ति नहीं होगी कि पूरा जो सासन पर सासन विवस्था बीजेपी के साथ है मीडिया साथ है सोसल मीडिया पर उसके पास बहुत ताकत है टेलिविजन अखबार है क्योंकि 5% बोर्ट जो होते हैं वो मुभेवूल होते हैं वो ये देखते हैं कि कौन जितने वाला है उसको देंगे और उसी को हम लोग कहते हैं ट्रांस्फरेवूल बोर्ट जो टीवी और अखबार की जद में होते हैं अब तो लोग कहरें कि 10% तक वहां करा हो गया है तो ऐसे में 45-50% बोर्ट लाके निसनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निसनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें